Hey guys, welcome back to my new video. तो ये है थर्ड पार्ट और जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो चीक्स है उसको मैं शेड कर रही हूँ। सेम एज वही प्रोसेस है कि पहले पिंक कलर का यूज़ करा, उसके बाद ऑरेंज कलर और उसके बाद यहाँ पे पीच कलर का यूज़ करा। उसके बाद यहाँ पर मैं जो डार्क एरिया है उसको अच्छे से ऑब्जर्व करके जो लाइट ब्राउन कलर है उसका यूज़ कर रही हूँ ताकि जो एरिया है उसमें डेप्थ नज़र आए। उसके बाद यहाँ पर मैं जो डार्क ब्राउन कलर है उसका यूज़ कर रही हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक कलर का भी यूज़ किया है। और अभी यहाँ पर मैं जो अपर की जो नोज़ के जो नीचे का एरिया है वहाँ पर भी यही सेम प्रोसेस करी है। और आपको अच्छे से ऑब्ज़र्व करना है कि आपकी जो एरिया है वहाँ पर कितनी आपको शेडिंग की ज़रूरत है और कितनी ज़रूरत है नहीं। आपको अपनी रेफरेंस को अच्छे से ऑब्ज़र्व करना आना चाहिए और जो कलर है उसे पहचानना आना चाहिए कि यहाँ पर कौन सा कलर हम यूज़ करेंगे तो हमें कैसा रिज़ल्ट मिलेगा, ये आपको अच्छे से पहचानना आना चाहिए। और अभी आप ये देख सकते हैं कि जो डेप्थ एरिया जहाँ पर ज़्यादा है वहाँ पर मैंने ब्लैक कलर का यूज़ कर लिया। अब यहाँ पर मैं जो सेकंड चीक्स है वहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एंड यहाँ पर मैं वही कर रही हूँ कि सबसे पहले पिंक कलर से मैंने शेडिंग कर ली, क्योंकि हर फेस में आप देख सकते हैं कि जो पिंक कलर है वो मौजूद होता ही है, तो उसे मैं बेस लेयर के हिसाब से यूज़ करती हूँ। और अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं जो पूरा एरिया है वो कवर नहीं कर रही हूँ, जो जहाँ पर ज़्यादा डेप्थ मेरे को नज़र आ रही है बस मैं जो एरिया है वहीं पर शेडिंग कर रही हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं कि जो नीचे का एरिया है वहाँ पर मैं अब शेडिंग कर रही हूँ। वहाँ पर मैंने यही सेम प्रोसेस करी है कि सबसे पहले पिंक कलर यूज़ करा, उसके बाद ऑरेंज कलर, यहाँ पर थोड़ा सा पीच कलर भी मैंने यहाँ पर यूज़ करा है। इसके बाद जो भी डार्क एरिया है उसको शेडिंग करने के लिए यहाँ पर मैं लाइट ब्राउन का यूज़ कर रही हूँ ताकि जो रियलिज्म है वह हमें नज़र आए, इसलिए यहाँ पर मैंने ये जो लाइट ब्राउन कलर है इसका मैं यूज़ कर रही हूँ। आपको भी ऐसा ही यूज़ करना है और प्रेशर बिल्कुल भी अप्लाई मत करिए। अगर हम ज़्यादा प्रेशर अप्लाई कर देते हैं तो उसके ऊपर से हम कोई भी कलर ऑप्ट नहीं कर पाते हैं। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो डार्क ब्राउन कलर है उसका मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जो डार्क ब्राउन कलर है उससे जो डेप्थ एरिया है उसको मैं शेड कर रही हूँ। आपको भी ऐसे ही शेडिंग कर लेनी है। और मैं आशा करती हूँ कि आप ये जो वीडियो है वो फुल देखिए। अगर आपको अच्छे से समझना है कि कैसे शेडिंग की जाती है तो आप ट्यूटोरियल देख देख के सीख नहीं पाते हैं। आप जो ट्यूटोरियल है उसे ऑब्ज़र्व करके खुद जब ट्राई करते हैं तभी वह हमें चीज़ आ पाती है, क्योंकि देखने पर हम कुछ भी देख लेते हैं लेकिन उसे जब तक हम अप्लाई नहीं करेंगे वो चीज़ हम नहीं सीख पाएंगे। और अभी यहाँ पर मैं ईयर को कर रही हूँ, जो ईयर है वो अच्छे से यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा मैंने थोड़ा ऑब्ज़र्व करा है और उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर शेडिंग कर रही हूँ और सेम उसी तरह से यहाँ पे कर रही हूँ। अब यहाँ पर मैं हेयर्स पे आ गई हूँ, तो हेयर में जो मैं क्या कर रही हूँ कि जो बेस लेयर है, बेस लेयर को करने के लिए यहाँ पर मैं हेयर के डायरेक्शन में जो ब्राउन कलर है, जो डार्क ब्राउन कलर है, उसका यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हमें सबसे पहले जो बेस लेयर है उसे ऑप्ट करना रहता है। और जो हेयर रहते हैं उसमें मैं मेनली जो दो कलर होते हैं वो होता है कि एक ब्राउन कलर होता है और एक ब्लैक कलर और ग्रे कलर, और इसी तरह से जो हेयर्स रहते हैं उनका कलर हम देख पाते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर जो लाइट जो डार्क ब्राउन कलर है उसका यूज़ कर कर जो हेयर के डायरेक्शन में है वहाँ पर मैंने स्ट्रोक्स लगा दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर का यूज़ करा और उसे हल्के हल्के हाथों से मैंने स्ट्रोक्स को लगाया। आपको शुरू में ही ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं करना है, आपको आराम आराम से लगाना है। एक दो लेयर तो यहाँ पर आपको हेयर्स में देनी ही है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर मैंने यहाँ पर जो डार्क एरिया है उसको यहाँ पर कवर कर लिया है। अब जो सेम प्रोसेस है वो मैं इस जो एरिया है वहाँ पर भी करूँगी कि सबसे पहले जो ब्राउन कलर है उसे हेयर के डायरेक्शन में यहाँ पर मैं स्ट्रोक्स को अप्लाई कर दूँगी। हम जो graphite pencil जो ड्राइंग बनाते हैं उसमें आपको यही रहता है कि लेयर बाय लेयर चलते हैं, और इसमें भी यही है कि आप हल्के हाथों से स्ट्रोक्स को लगाएं और कलर बाय कलर चलें। पहले लाइट कलर करें, फिर डार्क, फिर उससे भी ज़्यादा डार्क। और अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ और यहाँ पर मैं ज़्यादा प्रेशर का भी अप्लाई नहीं कर रही हूँ, मैं आराम आराम से शेडिंग को कर रही हूँ। ऐसे आपको भी करना। और हेयर बनाते टाइम आपको ज़्यादा प्रेशर भी अप्लाई नहीं करना है, अगर ऐसे करेंगे तो जो हेयर है वो रियलिस्टिक लगेंगे नहीं, तो ऐसा ही आपको भी करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो सेकंड लेयर है उसको भी कर लिया है। अब यहाँ पर जो थर्ड लेयर है वो मैं ब्लैक कलर से ही ले रही हूँ। जो भी एरिया ज़्यादा डार्क है वहाँ पर मैं थोड़ा सा प्रेशर लगा रही हूँ, ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लगा रही। अच्छे से आपको अच्छे से स्ट्रोक्स देना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर लगाया मैंने और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो जितना भी एरिया है उसे मैंने शेड कर दिया है। ऐसे आपको भी कर लेना है। और आप देख सकते हैं कि जो हमारे हेयर का ये पार्ट है ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम आएंगे जो नीचे का पार्ट है, जहाँ पर आप चोटी को देख सकते हैं, उस एरिया को अब शेड करेंगे हम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पर जो चोटी है वो इतनी अच्छे से दिख नहीं रही है। तो यहाँ पर मैंने थोड़े अपने हिसाब से जो ऐसे चोटी की डिज़ाइन होती है वो डिज़ाइन यहाँ पे कर दी है। उसके हिसाब से यहाँ पर मैं जो ब्राउन कलर है उसको शेड कर रही हूँ और इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। और यहाँ पर उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने जो कुछ कुछ एरिया है वो यहाँ पर मैं छोड़ भी रही हूँ, क्योंकि वो जो एरिया है वहाँ पर आपको जो हाईलाइट दिखेगी वो अच्छे से दिखनी चाहिए, ताकि जो हमारा ये चोटी वाला एरिया है ये अच्छे से दिखे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ब्लैक कलर है उसमें थोड़ा सा प्रेशर लगाकर, ज़्यादा प्रेशर मैं नहीं लगा रही हूँ, और कुछ कुछ जगह यहाँ पर मैं शेड कर रही हूँ और कुछ कुछ जगह को छोड़ रही हूँ, ताकि जो चोटी है वो एकदम मैसअप ना हो और वो चोटी है तो वो चोटी ही लगे। ऐसे आपको शेडिंग कर लेनी है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी जो चोटी है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एरिया है, यहाँ जो साड़ी है उसका कोई कलर है वो ऑरेंज कलर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने लाइट ऑरेंज का यूज़ करा, उसके बाद यहाँ पर मैं जो डार्क ऑरेंज होता है उसका यूज़ कर रही हूँ। और आपको बिल्कुल भी है ना लेयर बाय लेयर चलना है और ज़्यादा प्रेशर का भी यूज़ नहीं करना है, आपको अच्छे से यूज़ करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो एरिया ब्लैक है उसको मैं यहाँ पर कर रही हूँ और यहाँ पर जो एरिया ब्लैक है वहाँ पर मैं डायरेक्ट जो ब्लैक कलर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। उस सबसे पहले मैं जो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये हार है, इसको नेकलेस है, इसको भी मैं सबसे पहले इसको मैंने जो ये ग्रे कलर है इससे मैंने इसकी आउटलाइन को बना लिया है। और ये जो नेकलेस है ये इतनी अच्छे से जो रेफरेंस इमेज है उसमें थोड़ा अच्छे से दिख भी नहीं रहा है, तो मैंने अपने हिसाब से थोड़े बहुत डिज़ाइन यहाँ पर बना दी है, आपको भी ऐसी बना लेनी है। और यहाँ पर मैं जो ब्लैक कलर है उसका यूज़ कर रही हूँ। जो रिमेनिंग एरिया रह गया है उसको यहाँ पर मैं शेड कर रही हूँ। तो सबसे पहले पिंक कलर का मैंने यूज़ किया है, उसके बाद यहाँ पे ऑरेंज कलर से मैं सेकंड लेयर कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा लाइट है, इसलिए यहाँ पर मैंने जो पीच कलर है जो कि स्किन कलर है उसका यूज़ किया है, क्योंकि वो एरिया जो बहुत ही ज़्यादा लाइट है तो वहाँ पर एक ही सेम ही कलर हमें दिख रहा है और थोड़ा बहुत यहाँ पर मैंने डेप्थ दे दी है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो एरिया है ये बहुत ही ज़्यादा ब्लैक है, तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ग्रे कलर करा, उसके बाद यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर से पूरा। तो हमारी जो ड्राइंग है वो कंप्लीट हो चुकी हूँ। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।